स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ही प्रारंभिक शिक्षा का सार्वजैनी करण शिक्षा विदों के लिए एक समस्या रहा है। सभी के लिए शिक्षा का लक्ष रखा तो गया, मगर उसे प्राप्त करना हमेशा से ही तेड़ी खीर सावित हुआ। आजादी के 57 वर्षों का इतिहास बताता है कि विभिन स्तरों पर शिक्षा के सार्वभौमी करण हेतु अनेक प्रयास किये गए और राष्ट्रिय शिक्षानीती 1986 के बाद तो कुछ ठोस कदम भी उठाए गए इन में Operation Blackboard, महिला समाख्या, शिक्षक समाख्या, लोक जुम्बिश परियोजना, नियोनतम अधिगम स्तर वर जिला प्राथम एक शिक्षा कारिक्रम अर्थात DPEP प्रमुख हैं इन सभी परियोजनाओं में बहुत धन खर्च हुआ और बहुत काम भी हुआ परन्तु प्रारंभिक शिक्षा की संतोष जनक प्रगति नहीं हो पाई एक अनुमान के अनुसार 6-14 वर्ष की आयू के लगभग 25 लाख बच्चे विद्याले में नहीं पहुँच पाए हैं जो कि विश्व के ऐसे बच्चों का लगभग 22 प्रतिशत है और उनमें भी 60 प्रतिशत लड़किया हैं यही कारण है कि सन 2002 में लोगसभा में 86 सम्विधान संशोधन द्वारा 6-14 वर्ष की प्रारंभिक शिक्षा को मूलभूत अधिकार बना दिया गया लेकिन इससे पहले ही राज्यों के शिक्षा मंत्रियों की सिफारिश पर 16 नवंबर सन 2000 में क्याबिनिट ने सर्व शिक्षा अभियान को मिशन के रूप में चलाने की अनुशन सा की आखिर ये सर्व शिक्षा अभियान अत्वा SSA है क्या इस अभियान का लक्ष छे से 14 वर्ष के सभी बच्चों को सन 2010 तक उप्योगी और सार्थक प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करना तथा विद्याले के प्रबंधन में समुदाय की सक्रिय भागिदारी से सामाजिक, ख्षेत्रिय एवं लेंगिक विशमताओं को दूर करना है सर्व शिक्षा अभियान में मुख्य रूप से जो बाति सम्मिलित हैं उनमें प्रमुख हैं सारजनिक प्रारंभिक शिक्षा के लिए एक निश्चित समय सीमा का हुना गुणवत्ता पूर्ण बुन्यादी शिक्षा के माध्यम से सामाजिक न्याय को बढ़ावा देना विद्यालेई प्रवंधन में स्थानिय संस्थाओं जैसे पंचायत, अध्यापक, अभिभावक आदी की भागिदारी बनाना केंद्रिय, राज्य और स्थानिय सरकार के बीच समन्वे स्थापित करना तथा राज्यों को प्रारंभिक शिक्षा की परिकल्पना करने का अवसर देना इस कारिक्रम का प्रथम उद्देश इथा सन 2003 तक सभी बच्चों को शिक्षा केंद्रों तक लाना चाहे वे सामान्य विद्याले हूँ, शिक्षा गारंटी केंद्र हूँ, वैकल्पिक स्कूल हूँ, या फिर वापस स्कूल चलो शिविर ये एक कटू सत्य है कि हम इस उद्देश्य की प्राप्ति समय पर नहीं कर पाए शयद हमारी महत्वा कांख्षा का बड़ा हूना, या फिर समस्या का समझ से अधिक गंभीर हूना इसके कारण हो सकते हैं इस अभ्यान के अन्य उद्देश्यों में सन 2007 तक सभी बच्चों का पांच वर्ष की प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करना तथा सन 2010 तक लेंगिक व सामाजिक विशमताओं को पाटते हुए सभी बच्चों को आठ वर्ष की स्कूली शिक्षा प्रादान करना शामिल है इसका एक महत्वपूर्ण पहलू ये भी है कि जो बच्चे इस दोरान विद्याले में आएं उन्हें सन 2010 तक शत प्रतिशत शिक्षा में बनाए रखना सुनिश्चित किया जाए सर्वशिक्षा अभ्यान के उद्देश्य राष्ट्रिय परिप्रेक्ष में व्यक्त किये गए हैं परन्तु ऐसी अपेक्षा की गई है कि विभिन राज्य और जिले अपनी अपनी परिस्थितियों में अपनी समय सीमा के भीतर सार्वजनी करण का लक्ष्य प्राप्त कर लेंगे सर्वशिक्षा अभ्यान के अंतरगत महत्वपूर्ण कार्यनीतियों में मुख्य रूप से जो बातें शामिल हैं उनमें संस्थागत सुधार, लगातार वित्तिय सहायता, सामुदाईक स्वामित्व, शैक्षिक प्रशासन में सुधार, पूर्ण पारदर्शिता, इकाई के रूप में बस्ती स्तर पर योजना, समुदाई के प्रती जवाब देही, बालिकाओं एवं विशेष समूहों की शिक्षा पर बल, शिक्षा की गुनवत्ता को प्राथमिकता देना, अध्यापकों को महतुपून एवं केंद्रिय भूमी का प्रदान करना, तथा जिला प्राथमिक शिक्षा योजना तैयार करना है, इस अभियान के अंतरगत सरकारी वनेजी भागिदारी के ख्षेतरों क पता लगाने के प्रयास भी किये जाएंगे, विद्याले में दोपहर के भोजन की व्यवस्था, वो डीपी एपी की तज़ पर इस अभियान में सरकारी, स्थानिय निकाए और शासकी सहायता प्राप्त स्कूल शामिल किये जाएंगे, यदि निजी च्षेतर किसी सहायता प दिर्मित करने का प्रयास किया जाएगा, इस कारे में संसाधनों का सहयोग प्रदान करने के लिए जिला, शिक्षा, प्रशिक्षन संस्थान की सहायता ली जाएगी, सर्व शिक्षा अभ्यान के अंतरगत, केंद्रिय और राज्य सरकार के बीच, नौवी पंचवर्षिय य उपात में रहेगी इसके बाद की योजराओं में ये साजेदारी बराबर बराबर की होगी सर्वशिक्षा अभियान में प्रदान की जाने वाली सुविधाओं के मानदंड भी निर्धारित कर दिये गए हैं इनमें प्राथमिक और उच्छे प्राथमिक स्तर पर प्रत्येक 40 पर एक अध्यापक निशित किया गया है एक प्राथमिक स्कूल में कम से कम दो अध्यापकों की नियुक्ति सुझाए गई है उच्छ प्रत्येक खक्षा के लिए एक अध्यापक का प्रावधान है इस अभ्यान में प्रत्य एक बस्ती के एक किलो मीटर की परिधि में स्कूल या वैकल्पिक शिक्षा सुविधा प्रदान करने की बात भी कही गई है जहां अभी तक शिक्षा केंद्र नहीं है उन बस्तियों में राज्य के मानदंडों के नुसार नए स्कूल अथवा शिक्षा गारंटी केंद्र खोलने का प्रावधान है दो प्राथमिक विध्यालेओं के लिए एक उच्छ प्राथमिक विध्याले खोला जाएगा प्राथमिक विध्यालेओं में प्रत्येक अध्यापक के लिए अथवा प्रत्येक कक्षा के लिए एक कमरा तथा उच्छ प्राथमिक विध्याले में मुख्य अध्यापक के लिए भी एक कमरे का निर्धारन किया गया है प्राथमिक तथा उच्चे प्राथमिक स्तर पर सभी लड़कियों, अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के सभी बच्चों को इस योजना के अंतरगत 150 रुपए तक की पाठ्थ्य पुस्तकें मुफ्त दी जाएंगी सर्वशिक्षा अभियान अत्वा SSA में बालिकाओं की शिक्षा पर विशेश ध्यान दिया गया है। उनके लिए छात्रवृत्ति, वर्दी, दोपहर का भोजन, पाठ्थे पुस्तकों तथा लेखन सामगरी का प्रावधान किया गया है। सर्वशिक्षा अभियान यह भी सुनिश्चित करेगा कि विशेश आवश्यक्ताओं वाले प्रत्येक बच्चे को उपियुक्त वातावरन और शिक्षा प्राप्त हो, चहे उसकी विकलांगता की श्रेणी और मात्रा कुछ भी हो, इसमें किसी को भी मना न करने की नीदी अ आवश्यक्ता की पूर्ती हे तो, 1200 रुपए प्रतिवर्ष खर्च किये जा सकेंगे। की शिक्षकों के लिए 20 दिन का सेवाकालीन प्रशिक्षन तथा अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए 60 दिन का पुनश्चर्या कारिक्रम रखा गया है। नवनियुक्त प्रशिक्षित शिक्षकों को 30 दिन का विशेश प्रशिक्षन तिया जाएगा। सर्व शिक्षा अभियान या ऐसे से एक सामुदाईक योजना है और इसकी सफलता समुदाई की सहभागिता पर निर्भर करेगी। सामानिता एक बस्ती में सामुदाईक एकता अधिक मात्रा में दिखाई देती है इसलिए योजना की इकाई के रूप में गाउं के बज़ाए बस्ती को मानिता दी गई है इसी तरह शहरी क्षेत्रों में इस योजना की इकाई मलिन बस्तियों में रहने वाले परिवारों का सम अभियान में योजना प्रक्रिया के प्रारंभिक बिंदु के रूप में सरकारी और गैर सरकारी व्यक्तियों के एक ऐसे कोर दल का गठन किया जाएगा, जिसे सरुषिक्षा अभियान का कारिक्रम सौपा जाएगा। स्वयम सेवी समूहों के प्रतिनिधी, राश्टिय तथा राजिस्तर पर पुरस्कृत सेवा निवृत्त और सेवारत अध्यापक, स्थानिय साहित्यकार, पंचायती राज अथ्वा स्वायत परिशत के प्रतिनिधी आदे शामिल होंगे। हर देश का सपना होता है। भारत में भी सर्वशिक्षा अभियान के माध्यम से इसे पूरा करने की योजना बनाई गई है। परन्तु किसी भी योजना की सफलता उसके कार्यानवयन और लोगों की सच्ची कर्तव्य निष्ठा पर निर्भर करती है। केवल समवयधानिक व्यवस्थाएं पर्याप्त नहीं होती है। सर्वशिक्षा अभियान की सफलता के लिए भी हमें सामूहिक भागिदारी हेतु परिस्थितियों का निर्मान करना होगा। शिक्षा में समता और समानता लाने का प्रयास करना होगा। शासकिय, अशासकिय तथा निजी संस्थानों के बीच समन्वय स्थापित करना होगा। यही आशा और विश्वास हमें सफलता तक ले जाएगा। सर्व शिक्षा अभियान अभी आप सुन रहे थे ये वारता विशय परामर्ष एवं मार्क दर्शन, प्रोफेसर कृष्ण कांत वर्शिष्ट, विशय समन्वय एवं आलेक, डौक्टर राजिंदरपाल, वाचन्स्वर, डौक्टर शुभराशर्मा, ध्वन्यंकन, सतीश लाडे और दीपक पांडे, निर्मान सहयोग, दाव दयाल चत तुर्वेदी तथा निर्मान एवं प्रस्तुती अजीत होरो